हेलो एवरीवन, आज से एक स्टार्ट करेंगे MCQ सीरीज़, जिसमें कि मैं कवर करूंगा एग्जाम्पलर प्रॉब्लम्स, क्योंकि NCERT की एक एग्जाम्पलर करके बुक आती है, बहुत ही कंसेप्चुअल, बढ़िया सवाल होते हैं। I will try to explain them in my way, in conceptual way और एकदम ईजी वे में। सवाल कठिन है बट अपन को समझा समझाना है आसान तरीके से। और ये सवाल अच्छे हैं, इनको कंसेप्चुअल क्वेश्चंस हैं, ये आप कह सकते हैं ये बेस बिल्डिंग है। <clears throat> आपको और आगे <clears throat> एच सी वर्मा लगानी है, ईरोडोव लगानी है, तो आप पहले ही इन सवालों को लगा के जाएंगे तो आपके बेस स्ट्रांग रहेगा। बेस स्ट्रांग रहेगा तो आप <clears throat> अप्लाई कर सकते हैं कंसेप्ट्स को। बेसिकली अप्लाइड कंसेप्ट्स ही रहते हैं जो जो कि थोड़ा अपर हैंड बुक्स में होते हैं, जैसे कि ईरोडोव के क्वेश्चंस वगैरह रहते हैं। तो आप कंसेप्ट्स को अप्लाई करते हैं और उसके बाद आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। तो हम लोग आज चैप्टर जो कवर कर रहे हैं वो है मोशन इन अ लाइन। बढ़िया चैप्टर है, सो गुड क्वेश्चन और क्वेश्चंस भी अच्छे हैं। हम लोग जिस बेसिकली हम लोग एग्जाम्पलर प्रॉब्लम्स लगाते हैं चैप्टर्स पढ़ने के बाद, ठीक है। जिसने पढ़ा है अच्छी बात है, जिसने नहीं भी पढ़ा है उसको भी मैं इस तरीके से कवर करूँगा कि डिटेल में मैं कवर करूँगा कि थोड़ा सा आपके जो कंसेप्ट्स हैं या थोड़ा जो थ्योरी पार्ट है वो भी रिवाइज हो जाएगा और आपके क्वेश्चंस भी आपको समझाएंगे कि कैसे आ सकते हैं क्वेश्चंस। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है three point one, among four graphs. Okay, तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। अमंग द फोर ग्राफ्स, जैसा कि फिगर में आप देखिए तीन ग्राफ्स दिए हुए हैं और there is only one graph for which average velocity over the time interval zero to t can vanish for suitably chosen t. Which one is it? Uh, सवाल थोड़ा अच्छा है। देखिए कोई भी सवाल आप करते हैं पहला सवाल को समझिए। एवरेज वेलोसिटी, अब देखिए एवरेज वेलोसिटी क्या है। Average velocity by definition is average distance, average distance by total time. तो अभी जो ग्राफ्स आपके दिए हुए हैं आपको अंडरस्टैंड करना है, ये डिस्प्लेसमेंट वर्सेस टी का ग्राफ है।
तो अभी आपको इसमें पता नहीं चल रहा है कि एवरेज डिस्टेंस आपकी किस ग्राफ में ज़ीरो हो सकती है। ऐसा बोला which it can vanish, average distance zero हो सकती है किस ग्राफ में। अब एक सिंपल सा मैं आपको बताता हूँ distance average sorry average displacement zero, क्योंकि एवरेज वेलोसिटी की बात कर रहा है, एवरेज वेलोसिटी। सो सपोज एक स्ट्रेट लाइन मोशन है। अब देखिए यहाँ पे कोई पार्टिकल है पोजीशन वन पे, यहाँ से गया पहले ये पॉजिटिव डायरेक्शन में पॉइंट टू तक गया, फिर उसके बाद ये आया इधर पॉइंट वन तक। तो इस केस में भी इसका जो एवरेज डिस्प्लेसमेंट है वो ज़ीरो होगा। या एक और एग्जांपल देखता हूँ अंडरस्टैंडिंग के लिए। पहले ये मान लीजिए ये ओरिजिन है ज़ीरो कमा ज़ीरो, पहले मेरा पॉइंट यहाँ पे था कहीं पे, ठीक है, यहाँ से इधर गया, निगेटिव डायरेक्शन में गया, बाद में फिर से ये पॉजिटिव में आ गया। तो इस केस में भी इसका जो डिस्प्लेसमेंट है वो ज़ीरो है। सो कहने का पॉइंट ये है कि देखिए आप एक्स वर्सेस टी देखिए, जैसे पहला ग्राफ देखते हैं ये वाला फर्स्ट ग्राफ, इसमें आप देखिए एक्स शुरुआत में निगेटिव है, निगेटिव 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 और बढ़ते जा रहा है। अब देखिए ये करके ऐसा हो रहा है, तो ये जो एक्स की वैल्यू है ये आपकी <clears throat> इधर से आई और ये मूव होते होते ऐसे ऐसे गई। सेकंड सेकंड वाला बाद में देखते हैं, थर्ड वाला ग्राफ देखते हैं। इसमें देखिए एक्स की वैल्यू केवल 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 घटती जा रही है, ठीक है। ये जो थर्ड केस है, ये केस मान लीजिए आपका एक्स पॉजिटिव है, मतलब ये जो ये जो केस मैंने बनाया था उसमें जो एक्स पहले यहाँ पे था, मतलब एक पॉजिटिव सपोज टू मीटर पे था ये एक्स, तो ये वो वाला केस है। लेकिन इसमें इस केस में आप ध्यान दीजिए एक्स केवल केवल घटते जा रहा है टाइम के साथ साथ। देखिए ना, जैसे जैसे टाइम आ रहा है वैसे आपका जो एक्स का वैल्यू है यहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे कम है, यहाँ पे और कम हो गया, एक्स घटते जा रहा है। इस ग्राफ में देखिए एक्स आपका बढ़ते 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 ही जा रहा है, बढ़ते जा रहा है, मतलब आपका डायरेक्शन, मोशन का डायरेक्शन कहीं चेंज नहीं हो रहा। भाई अगर आपको एवरेज डिस्टेंस नहीं सॉरी एवरेज डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो होना है तो एक बार एक्स बढ़ेगा, बाद में एक्स घटना भी चाहिए। अगर केवल बढ़ते जा रहा है बढ़ते जा रहा है तो भी कभी ज़ीरो नहीं हो सकता, या केवल घटते जा रहा है घटते जा रहा है तो भी ज़ीरो नहीं हो सकता। अब ये ग्राफ देखिए सेकंड वाला, इसमें एक्स क्या है, पहले बढ़ रहा है, देखिए टाइम के साथ बढ़ रहा है, ऊपर गया तो बढ़ा, बाद में फिर घटने लगा, घटने लगा क्यों बोल रहा हूँ, ये देखिए जो x की वैल्यू है ये x एक्सिस में वो घटती जा रही है। आप देखिए ध्यान से, जो ये x की वैल्यूज़ है, यहाँ पे जो x की वैल्यू है वो ज़्यादा है। यहाँ पे देखिए x की वैल्यू, ये जो x2 है और जो x1 है, x1 ज़्यादा है, x2 कम है। तो पहले यहाँ से यहाँ तक x बढ़ा, बाद में यहाँ से x घटना चालू हो गया। और फिर से देखिए x, अगर मैं एक ऐसा स्ट्रेट लाइन बनाऊँ, एक मैं ऐसा स्ट्रेट लाइन बनाऊँ यहाँ से होता हुआ, तो आप देखिए दो इंस्टेंसेस हैं, t is equal to zero और t is equal to T one, जहाँ पे x की वैल्यू सेम है। ये आपको कैसे समझ सकते हैं, देखिए just minute, I will make different. ये मैं केस टू की बात कर रहा हूँ, ठीक है। केस टू जस्ट एक एग्जाम्पल है कि t is equal to zero पे, सपोज मैं लीनियर मोशन की बात कर रहा हूँ, t is equal to zero पे, t is equal to zero पे ये यहाँ पे था, x इक्वल टू फोर पे था, t is equal to zero पे कहीं पे आया, और t is equal to एक टी वन पे ये फिर से x इक्वल टू फोर ऐसा आया और फिर से ऐसा गया। तो आपको ऐसा होना ही पड़ेगा जिसमें कि आपको एक ही x, x की सेम वैल्यू अलग-अलग t पे मिले, अलग-अलग टाइम पे मिले, तभी आपका डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो पाएगा। तभी मैं यहाँ, यहाँ गया, फिर इधर से इधर आया। तो केवल यही वाला ग्राफ है जिसमें पॉसिबल है, ये ग्राफ पे भी पॉसिबल नहीं है। आप देखिए x की वैल्यू पहले निगेटिव है, फिर बढ़ते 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 जा रही है, इसमें भी कोई चेंज ही नहीं हो रहा है। अगर यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पे ये ऐसा अगर काटता, सपोज अगर जो इसका ग्राफ होता, अगर ऐसा ना हो के ये ऐसा होता, तो इस एक्सिस को देखिए, टी टाइम एक्सिस को दो पॉइंट पे काट रहा है, यहाँ पे बढ़ा और फिर यहाँ से घट के ज़ीरो हो गया, तो इस वाले केस में भी पॉसिबल था, बट ऐसा नहीं हो रहा है। ये ग्राफ जो है एक्स टी एक्सिस को नहीं कट कर रहा है, ये जबकि पैरेलल निकल रहा है टी के, इसके लिए ये नहीं है, ये वाला पॉसिबल है। इसका आंसर बी हो जाएगा। I hope you understand.
ओके, अगले क्वेश्चन में आते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुझे अलग अलग बुक्स में कुछ अलग अलग आप देखेंगे सोल्यूशन मिल आंसर्स मिलते हैं। क्वेश्चन इजी है, इसमें कुछ ऐसा बड़ा बहुत ही डिफ़िकल्ट क्वेश्चन या बहुत ही कंसेप्ट्स बहुत हाई लेवल के कंसेप्ट्स इन्वॉल्व नहीं है। खाली आपको साइन कन्वेंशन देखना है। ये आपका ग्राउंड फ्लोर है, बोला lift is coming from eighth floor and just about to reach fourth floor. बस एक ही क्वेश्चन है, ये बोलता है just about to reach fourth floor. अभी आप लिफ्ट में जब चढ़ते हैं, लिफ्ट में बैठते हैं, तो लिफ्ट जब रीच होने वाली होती है फोर्थ फ्लोर पे या किसी भी फ्लोर पे, तो बेसिकली उसकी वेलोसिटी जो है वो कम हो, हो रही होती है। वेलोसिटी कम हो रही है, वेलोसिटी नीचे की तरफ है, ये वेलोसिटी नीचे की तरफ है और ये कम हो रही है, इसका मतलब इस पर एक फोर्स ऊपर की ओर लग रहा होगा या रिटार्डेशन लग रहा होगा, इसको हम रिटार्डेशन बोल सकते हैं, या एक्सेलरेशन इस पर एक ऊपर की ओर लग रहा होगा जो कि इसकी नीचे की वेलोसिटी को कम कर रहा होगा। नीचे की वेलोसिटी तभी कम होगी जिस जब इस पर एक ऊपर की ओर एक्सेलरेशन या फोर्स लगेगा। तो इसका जो एक्सेलरेशन होगा वो ऊपर की डायरेक्शन होगा और ऊपर की डायरेक्शन उसने बोला है कि पॉजिटिव है, हमको ग्राउंड फ्लोर ओरिजिन लेना है, तो ए तो हमारा डेफिनेटली ग्रेटर देन ज़ीरो होगा, वी ऑब्वियसली नीचे की ओर आ रहा है तो वी हमारा ऑब्वियसली नीचे की ओर होगा, लेस देन ज़ीरो होगा। अभी एक्स की बात आते हैं, देखिए जो मुझे समझ में आता है एक्स इज़ द डिस्प्लेसमेंट और ओरिजिन पॉइंट हमने लिया है एक्स इक्वल टू ज़ीरो। तो यहाँ से मैं अगर मैं इसकी डिस्प्लेसमेंट की बात करूँ तो बेसिकली इसका डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव डायरेक्शन में ही है अभी भी। तो मेरे हिसाब से ये question B x greater than zero, v less than zero, a greater than zero, ये सी सही होना चाहिए। बा, बाकी इसका मैंने कई जगह पे आंसर्स देखे हैं, उन्होंने बी आंसर दिया है, बट आई डोंट अंडरस्टैंड. अगर मैं आ, मेरा ओरिजिन पॉइंट यहाँ मानता एट्थ फ्लोर को, तो मेरा जो इसका जो डिस्प्लेस कोई पोजिशन किसी भी टाइम इंस्टेंट पे जो मेरी इसकी पोजीशन आती लिफ्ट की, वो नीचे की ओर आती। ये देखिए एक्स ये नीचे होता, और हम जानते हैं अगर मेरा ओरिजिन मैंने सपोज़ मेरा ओरिजिन ये ज़ीरो कमा ज़ीरो है, इससे ऊपर जो भी पॉइंट रहेगा, अगर मैं कुछ सपोज़ ये पॉइंट है, पॉइंट ए, इसको मैं मेज़र कर रहा हूँ, अगर ये एक्स के एक्सिस के ऊपर में आ रहा है तो ये पॉजिटिव होना चाहिए। तो मेरे हिसाब से C must be the answer. Okay, अगला क्वेश्चन पे आते हैं। Vehicle travels half the distance L with speed V one and other half with speed V two. Okay, then its average speed is. ये थोड़ा सिमिलर काइंड ऑफ क्वेश्चन है, काफ़ी जगह में आपको मिल जाएगा, थोड़ा ठीक ठाक क्वेश्चन है।
आधा डिस्टेंस स्पीड वी वन से, आधा डिस्टेंस स्पीड वी टू से। एवरेज स्पीड आप हमेशा ध्यान रखिए, total distance upon total time. Total distance कितनी हो गई, एल प्लस एल, क्योंकि क्या बोलता है हाफ द डिस्टेंस, तो वो एल है। टोटल टाइम निकलने के लिए पहला जो हाफ है वो एल अपॉन वी वन हो गया, ये टी वन हो गया। दूसरा हाफ उसने वी टू से किया तो मैंने डिस्टेंस ओवर वेलोसिटी किया, L over V two, L V one plus V two by V two, ये सॉल्व किया, एवरेज स्पीड निकल के आ गई। टोटल डिस्टेंस कितनी होगी, two L divide by total time कितना हो गया ये L V one plus V two divide by V two. ये इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये simple two V one V two, क्योंकि ये L L cancels out, V one V two ऊपर आ गया, वी वन और V one plus V two नीचे, टू बचा, two V one plus V two divide by V one plus V two. तो ये इसमें कुछ खास दिक्कत होनी नहीं चाहिए, थोड़ा सा एक मेथडोलॉजी आप देख लीजिए। इसी टाइप के कई सारे क्वेश्चंस आप देखेंगे अगर डिफरेंट डिफरेंट बुक्स लगाएंगे, कंसेप्ट ऐसा ही रहेगा। आप बस आपको ये याद रखना है, average speed is equal to total distance over total time. कई बार आपको टाइम के टर्म्स में दिया रहेगा, कई बार आपको डिस्टेंस के टर्म्स में दिया रहेगा, सो आप कर ले जाएंगे। Okay, next question. Displacement of a particle is given by x is equal to t minus 2 square, where x is in the meters and t in seconds. The distance covered by <clears throat> the particle. अब, अब ये ध्यान रखिए, डिस्टेंस पूछा हुआ है, अ, ये, ये इस टाइप के क्वेश्चन क्या फंसा देते हैं। डिस्टेंस पूछा हुआ है जबकि ये दिया हुआ है डिस्प्लेसमेंट। तो आप कोई भी बंदा t is equal to simply 4 रखेगा, x इक्वल टू 4 रख के 4 माइनस टू बराबर टू का स्क्वायर 4 आंसर आ सकता है, बट ये उसका डिस्प्लेसमेंट होगा। अच्छा, डिस्प्लेसमेंट और डिस-, डिस्टेंस में अंतर कब आता है, आप ये देखिए भाई, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस में क्या डिफरेंस है। डिस्टेंस में हम साइन कन्वेंशन कवर नहीं करते, टोटल में जितना चला वो डिस्टेंस हो गया मेरा। कि सपोज मैं पॉइंट ओ से गया, ए पे गया 4 मीटर, और फिर मैं वापस लौटा बी तक आया 2 मीटर, तो मेरा जो डिस्प्लेसमेंट हुआ इनिशियल पॉइंट से माना जाएगा वो 2 मीटर ही रहेगा, जबकि डिस्टेंस 4 चला और 2 चला तो 6 मीटर हो जाएगा। तो अब देखिए, ओके, ये समझ में आया। अब दूसरा देखिए, मैं यहाँ पे था, ओ पे था एक पॉइंट, 4 मीटर चला, ए पे पहुँचा पहले टी वन में, फिर टी टू में और 2 मीटर चला, ठीक है। इस केस में देखिए डिस्प्लेसमेंट क्या है, 6 मीटर, और डिस्टेंस भी 6 मीटर है, तो डिस्प्लेसमेंट भी 6 मीटर, डिस्टेंस भी 6 मीटर।
सो कहने का मतलब क्या है बंधुओं, अगर डायरेक्शन चेंज हो गई, मोशन की डायरेक्शन चेंज करता है पार्टिकल, तो आपका डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में डिफरेंस आ जाएगा। मोशन अगर, अ, अगर चेंज नहीं करता डायरेक्शन तो आपका डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट सेम रहेगा। अब देखते हैं इसमें, देखिए चेंज हो रहा है क्या। <clears throat> T is equal to zero पे अगर आप ध्यान से देखें तो x कहाँ पे था, फोर पे था। T is equal to two पे देखिए x ज़ीरो पे आ गया फिर से। इसका मतलब पहले वो कहाँ पे था पार्टिकल, इधर था, x इक्वल टू फोर पे था ये, और इधर, इधर जा रहा था, ये इस डायरेक्शन में चल रहा था, नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में चल रहा था, तभी तो t is equal to two पे इधर आ गया। बाद में अगले t is equal to two में वो किधर है, t is equal to two में यहाँ पे रखिए, t is equal to two, t is equal to two में x इक्वल टू ज़ीरो पे है। अब देखिए नीचे आया, t is equal to zero पे देखिए x इक्वल टू फोर पे है, ठीक है, ये पॉइंट पे है। T is equal to two पे देख, sorry, t is equal to zero पे यहाँ पे है, t is equal to two पे वो इस पॉइंट पे है, t is equal to four पे <clears throat> अगेन वो x इक्वल टू फोर पे है, मतलब यहाँ पे आ गया, इस पॉइंट पे दो बार आया है, पहले यहाँ ही था तो ऐसे गया पार्टिकल यहाँ तक गया, फिर घूम के इधर तक आ गया, तो आपका <clears throat> t is equal to four में डिस्टेंस तो कितनी होगी, फोर गया और फोर आया, एट मीटर, ऐसे आपकी डिस्टेंस एट मीटर आ गई फोर सेकेंड्स में। ओके, <clears throat> या ओके, सो आई होप आपको समझ में आया रहेगा ये क्वेश्चन। इसमें कुछ नहीं था, इजी क्वेश्चन था ये। आपको कल ध्यान देना है कि आपकी डायरेक्शन चेंज हो रही है या नहीं हो रही है। डायरेक्शन चेंज हो रही है, इसका मतलब आपको देखना है कि कहाँ पे आप ज़ीरो हो रहा है, डायरेक्शन चेंज कहाँ पे हो रही है। उसको करने का एक और तरीका है, आप d x by d t कर लें अगर, तो ये वेलोसिटी हो जाएगी, आ जाएगी टू, इसको आप डिफ्रेंशिएट करिए, डिफ्रेंशिएट करिए two t minus two तो ये सिंपल सा ही हो गया, t is equal to two पे ये ज़ीरो हो जा रहा है और टी लेस देन टू पे ये नेगेटिव है, तो t is equal to equal t is equal to two पे डायरेक्शन चेंज कर रहा है। तो सिंपल है, देखिए t is equal to two पे यहीं पे डायरेक्शन चेंज कर रहा है, यहाँ तक ये नेगेटिव है, उसके बाद ये पॉजिटिव हुआ। Okay, it was not a very difficult question. अगले क्वेश्चन में आते हैं। A metro station, a girl walks up a stationary escalator in time t1. If she remains stationary on the escalator, then the escalator take her up in time t2. The time taken by her to walk up on the moving escalator will be. It is also not a very difficult question. Suppose देखिए ये आपका जो एक्सेलेटर है, मैंने देखा है एल लेंथ का है, आई एज्यूम। जब वो एक्सेलेटर पे <clears throat> ऐसे चल के जा रही है तो इसकी जो स्पीड कितनी हो जाएगी लड़की की, L upon T one. I assume की नहीं, टी वन तो दिया हुआ है, ठीक है, आई एज्यूम की लेंथ एल है। एस्केलेटर की स्पीड कितनी होगी, एल अपॉन टी टू होगी, क्योंकि टी टू टाइम में पहुंचा दे रहा है। अब जब लड़की खुद भी चल रही है और एस्केलेटर पे भी बैठ गई, यहाँ पे लड़की को मैं बैठा दिया, तो इसकी खुद की स्पीड ऊपर की ओर और एक्सेलेटर की स्पीड दोनों एक दूसरे को ऐड हो जाएंगी। तो सिंपली स्पीड कितनी, इफेक्टिव स्पीड कितनी हो जाएगी, L upon T one plus L upon T two, L T one plus T two upon T one T two. Time कितना हो जाएगा, लेंथ तो उतनी है, स्पीड चेंज हो गई, तो एल अपॉन वी टू। आप सॉल्व करेंगे तो ये आपको ये देगा आंसर। क्वेश्चन ठीक था, आई होप आपको समझ में भी आया होगा। अच्छा, जल्दी से एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, 3.7। Variation of a quantity A with quantity B is plotted in the figure. ये फिगर में आपको बोलता है और फिर आपके कुछ ऑप्शंस दिए हैं। क्वांटिटी बी में रिप्रेजेंट टाइम, ये ट्रू है, t is equal to zero से स्टार्ट किया आपने, ज़ीरो के बाद चल रहा है, तो बी में रिप्रेजेंट टाइम, उसमें कोई डाउट नहीं है मेरे ख्याल से। बी टाइम तो हो ही सकता है B. Quantity A is velocity if motion is uniform. अच्छा, क्वांटिटी ए बोल रहा है कि ये वेलोसिटी है इफ मोशन इज यूनिफॉर्म। अच्छा, लेकिन वेलोसिटी देखिए, इसकी वेलोसिटी बढ़ती जा रही है, ये मान लीजिए टाइम ने माना, इसकी वेलोसिटी बढ़ती जा रही है, तो वेलोसिटी बढ़ती जा रही है, बट यूनिफॉर्म मोशन में क्या होता है, वेलोसिटी कांस्टेंट रहती है, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता।
गलत है। दूसरी आप देखिए इसमें स्लोप, स्लोप है, D V by D T एक पॉजिटिव वैल्यू है इसमें, इसका मतलब D V by D T क्या होता है, एक्सेलरेशन। हमेशा याद रखिए D V by D T is acceleration, जो कि एक पॉजिटिव वैल्यू है। यूनिफॉर्म मोशन में कोई एक्सेलरेशन नहीं होता, तो बी ऑप्शन गलत है। C, quantity A is displacement if motion is uniform. अच्छा ये देखिए क्वांटिटी ए डिस्प्लेसमेंट हो सकता है, हाँ जी बिल्कुल हो सकता है। क्यों डिस्प्लेसमेंट है तो इस ए की जगह मैं आप एक्स लिख सकता हूँ, और अगर मैं D x by D T करूँगा तो वी आ जाएगा, और यहाँ D x by D T मतलब इसका जो स्लोप है, just a minute, D x by D T बोले तो ये थीटा हो गया, कांस्टेंट है, मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट है, मतलब मोशन यूनिफॉर्म है, तो ये आंसर सही हो सकता है, सही है। Quantity A is velocity if motion is uniformly accelerated, ये भी करेक्ट लग रहा है। क्यों करेक्ट लग रहा है? अगर ए वेलोसिटी है, देखिए अगर मैं इसको वेलोसिटी कर दूं तो ये इसकी वेलोसिटी <clears throat> यूनिफॉर्मली बढ़ रही है, या अगर मैं ये मान लूँ कि ये वेलोसिटी वाला चीज़ हो गया तो ये D V by D T कितना हो जाएगा, ये वही D V by D T sorry tan theta, और थीटा है कांस्टेंट, ये थीटा कांस्टेंट है, इसका मतलब एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, मतलब यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है। ओके, ये अच्छा क्वेश्चन था अंडरस्टैंडिंग के लिए, ग्राफिकल अंडरस्टैंडिंग के लिए, it was a good question. आप एक बार अपने से भी इसको लगाइए। 3.8 क्या बोलता है, <coughs> sorry, graph of x versus t shown, बढ़िया है, एक्स वर्सेस टी दिया हुआ है। पहला ऑप्शन देखते हैं फटाफट। Particle was release from rest at t is equal to zero, I think ये सही है। रिलीज फ्रॉम रेस्ट मतलब t is equal to zero पे वेलोसिटी ज़ीरो है, और वेलोसिटी ज़ीरो, वेलोसिटी कैसे निकालते हैं आपको मालूम है, एक्स वर्सेस टी ग्राफ में D x by D T करते हैं तो वेलोसिटी आती है। D x by D T क्या है, एक्स वर्सेस टी ग्राफ में किसी पॉइंट पे जो स्लोप है। अब आप देखिए इस पॉइंट को देखिए, यहाँ पे आपका ग्राफ ऑलमोस्ट पैरेलल है अबाउट टी एक्सिस, ये देखिए पैरेलल है, मतलब <clears throat> एंगल थीटा इसका ज़ीरो है, टेन ज़ीरो इज ज़ीरो, तो इसकी जो स्लोप हो गई वो ज़ीरो हो गई, इसका मतलब ज़ीरो वेलोसिटी से वो छोड़ा गया। At B acceleration is greater than zero, B कहाँ पे है, हाँ ये बी है, बी एक्सेलरेशन अगर आप देखें, एक्सेलरेशन के लिए आपको इसको दो बार डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, तो आप इसकी वेलोसिटी देख लीजिए, वेलोसिटी बी के जस्ट पहले देखिए, हम्म, थोड़ा बड़ा करता हूँ, ध्यान दीजिए, इट्स अ गुड क्वेश्चन।
बी के जस्ट पहले वाले पॉइंट पे देखिए, अगर मैं टेंजेंट खींचूँ तो ऐसे आएगा, तो इस ये थीटा पॉजिटिव में आएगा, तो tan theta positive रहेगा। बी के जस्ट बाद देखिए, अगर मैं इस पॉइंट पे, ये वाला पॉइंट में अगर मैं यहाँ पे टेंजेंट खींचता हूँ तो ये थीटा 90 से बड़ा आ गया, मतलब tan theta निगेटिव हो जाएगा। इसका मतलब क्या, स्लोप निगेटिव हो गई, मतलब वेलोसिटी पहले पॉजिटिव थी, बाद में निगेटिव हो गई। वेलोसिटी को निगेटिव कर रहा है, इसका मतलब एक्सेलरेशन नहीं था उसमें, रिटार्डेशन ही था। तो ये क्वेश्चन, तो ये आंसर आपका गलत हो गया। ओके, समझ में आया? I think समझ में आया होगा। थर्ड पार्ट देखिए, C the velocity and the acceleration C. हाँ, अभी सी पार्ट में क्या है, देखिए कब चेंज कर रहा है, थोड़ा सा उन्होंने ग्राफ बराबर से बनाया नहीं है। सी पे थोड़ा सा ऐसा होना चाहिए, ऐसे करके, ऐसे और ऐसे। तो इसमें क्या है, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन दोनों की ही डायरेक्शन चेंज हो रही है। देखिए अब ये इस पॉइंट पे अगर आप देखेंगे तो जो स्लोप है वो पैरेलल है, मतलब D X by T velocity zero हो गया, ठीक है। और इस पॉइंट्स के पहले स्लोप ऐसे है, इस पॉइंट के बाद आपकी स्लोप, एक्चुअली ये थोड़ा सा फिगर में गड़बड़ी है, ये ऐसा है, होना चाहिए, ऐसा करके ऐसा, ठीक है। तो ये पॉइंट, ये पॉइंट आपका सी है बेसिकली। देखिए क्या है, सी के थोड़ा सा पहले आपकी जो स्लोप है वो पॉजिटिव है, सी के थोड़ा बाद आपकी स्लोप निगेटिव हो गई, यहाँ पे पॉजिटिव है, यहाँ पे निगेटिव है, तो मतलब आपका जो एक्सेलरेशन भी यहाँ पे ज़ीरो हुआ, तभी तो निगेटिव हुई। तो आपका ये पार्ट भी आ, सही हो गया। Speed at D exceeds at that at E. अभी ठीक है, इसका करने का एक तरीका अभी हम लोग यहाँ पे, अब देखिए यहाँ पे हम लोग शायद उतना एग्जैक्टली मेजर नहीं कर पाएंगे, तो आपको ऐसे क्वेश्चन नॉर्मली कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में नहीं आएंगे, क्योंकि ये थीटा अभी हमको मालूम नहीं है, और ये थीटा, ये थीटा, अभी ये थीटा और ये theta, theta one theta two, अभी पता नहीं कौन सा ज़्यादा है कौन सा बड़ा है। अगर वेलोसिटी बोलता कि speed velocity at D exceeds that at E, तो मैं इसको स्ट्रेट अवे गलत कर देता। क्यों? क्योंकि देखिए डी पॉइंट पे अगर वेलोसिटी की बात करते हैं तो उसमें डायरेक्शन आती, और डायरेक्शन थीटा जो है 90 से बड़ा है, ये डी वाला, डी पॉइंट पे जो थीटा है, तो यहाँ पे निगेटिव होती है, और ई पे वेलोसिटी क्योंकि थीटा लेस देन 90 है, ये देखिए लेस देन 90 है तो पॉजिटिव होता।
तो वेलोसिटी बोलता तो मैं स्ट्रेट अवे गलत करता। स्पीड का देखिए इतना सही से पता नहीं चल रहा है कौन सा एंगल छोटा है कौन सा बड़ा है, तो जस्ट वी कैन लीव. आप कॉन्सेप्ट पर ध्यान दीजिए, कॉन्सेप्ट वही है। स्पीड्स निकालने के लिए आपको D x by D T करना पड़ेगा, डी और ई पे जो ज़्यादा रहेगा वो स्पीड बड़ा होगा। आई होप, uh, ये क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे, आपके थोड़ा सा कंसेप्ट्स तो क्लियर हुए होंगे। अगली क्लास में मिलेंगे, आगे क्वेश्चंस अगली क्लास में करेंगे। अगर आपको समझ में आ रहा है, वीडियो पसंद आ रहा है, कंसेप्ट्स कहीं तो आपको कंसेप्ट्स हिट हो रहे हैं, कहीं पे आपके कंसेप्ट ढीले थे या कुछ कहीं थोड़ा बहुत भी कमी थी, वो अगर आपकी पूरी हो रही है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर भी कर सकते हैं if you want. Okay, bye bye.